सभी को नमस्कार। Naksha Store के प्लान नंबर 44 में मैं रोशन कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा प्लान रहेगा वो 25 × 55 फीट के प्लॉट एरिया में बना हुआ है। दोनों ही साइड से ये ब्लॉक्ड प्लॉट है और इनके वेंटिलेशन के लिए सिर्फ सामने और बैक स्पेस मिल रहे हैं। इसमें आपको 3 बेडरूम्स, तीनों ही बेडरूम attach bath, kitchen, open kitchen मिल रहा है। पार्किंग भी स्पेस आपको काफी अच्छे से मिल जाएंगे। ओपन टेरेस भी इसमें डिजाइन काफी अच्छे से हमको देखने को मिल रहा है। उम्मीद दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगा और ये घर भी आप काफी अच्छा पसंद करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें और अपना कमेंट बॉक्स में राय जरूर दें। दोस्तों बात कर लेते हैं इसके प्रोजेक्टेड कॉस्ट की, तो ये अराउंड 40 लाख में कंप्लीट हो जाएंगे। interiors इंक्लूडेड नहीं रहेंगे इसमें। ये इस घर का प्लान रहेगा दोस्तों। इसे स्क्रीन को पॉज करके भी देख सकते हैं या हमारे नीचे दिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रंट एलिवेशंस देखने के काफी अच्छे यहाँ पे मिल जाते हैं डुप्लेक्स हाउस में। आगे चलेंगे दोस्तों, ये हमारा फ्रंट गेट रहेगा जिससे कि Car Parking और पेडेस्ट्रियन एंट्री होंगे। Car Parking के स्पेस रहेगा 17.5 बाय 13.5 फीट की, तो यहाँ पे काफी अच्छी बड़ी कार आपकी पार्क हो जाएगी। काफी स्पेशियस पार्किंग रहेगा। इसी के दाहिनी तरफ आपको मिल जाएंगे एक लॉन एरिया जिसकी साइज रहेगी 10 बाय 10 की, तो यहाँ पे आप अपना गार्डनिंग वगैरह करवा सकते हैं। यहाँ पे एक सिटिंग स्पेस भी लगवा सकते हैं। ये हमारा प्लिंथ लेवल रहेगा जिससे कि हम लोग इस घर के अंदर एंटर करेंगे। एंट्री करने पे आपको सबसे पहले पहुंचेंगे Living Hall में। Living Hall की साइज रहेगी 13.5 बाय 12.5 फीट की, जिसमें कि आप सोफा सेट वगैरह काफी अच्छे से प्लेस करा पाएंगे और सेंटर टेबल भी प्लेस करने की स्पेस मिल जाएगी। ये हमारा टीवी यूनिट भी आप अच्छे से बनवा सकते हैं। हमने काफी अच्छे से टीवी यूनिट बनाया है। फॉल सीलिंग डिजाइन आप देख सकते हैं, काफी अच्छा फॉल सीलिंग डिजाइन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। पीओपी की प्लस ब्रास फ्लैशिंग भी हमने किया हुआ है। Living Hall काफी अच्छा मिल जाएगा आपको यहाँ पे। Living Hall से ही सटा हुआ आपको एक मिल रहा है डाइनिंग स्पेस जिसकी साइज रहेगी 10.5 बाय 11.5 फीट की, जिसमें कि आप काफी अच्छा डेकोरिंग वगैरह करवा सकते हैं। और ये 4 सीटिंग्स की टेबल्स आपको यहाँ पे प्लेस हो जाएगा। वॉल्स में डेकोरिंग भी काफी अच्छा हमने यहाँ पे किया हुआ है। फॉल सीलिंग डिजाइन भी काफी अच्छा यहाँ पे हमने दिया है, जिसको कि हम लोग वुडन स्ट्रक्चर्स और पीओपी का वुडन स्ट्रक्चर्स के पेंटिंग से किए हुए हैं। आप वॉलपेपर्स भी चाहे तो लगवा सकते हैं। ये डाइनिंग स्पेस और लिविंग स्पेस आपस में कनेक्टेड रहेगा, आप इसे कर्टन से डिवाइड भी कर सकते हैं। ये हमारा वैनिटी स्पेस रहेगी जिसमें आप जो डाइनिंग वगैरह में खाते हैं तो आप हम हैंड वॉश कर सकते हैं या फिर सुबह का ब्रशिंग वगैरह चाहे तो यहाँ पे करवा सकते हैं। डाइनिंग के जस्ट सामने आपको मिलेगा किचन स्पेस जिसकी साइज रहेगी 9.5 बाय 8.5 फीट की, इसमें कि आप कैबिनेटरी एरिया काफी अच्छे से बनवा पाएंगे और टाइल्स भी काफी अच्छे से आप लगा सकते हैं।
लाइटिंग भी काफी अच्छा यहाँ पे हमने दिया हुआ है और ये पूरा वास्तु में बना हुआ है। तो उम्मीद है दोस्तों ये घर आप पसंद कर रहे होंगे। आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो Living Hall के साथ आपको मिलेगा एक पाउडर रूम जिसकी साइज रहेगी 5.5 बाय 3.5 फीट की। तो यहाँ पे आप कमोड एरिया, इंडियन चाहे वेस्टर्न कुछ भी लगा सकते हैं और यहाँ पे वॉश बेसिन भी अपना अच्छे से प्लेस करवा पाएंगे। यहाँ पे काफी हमने अपना हैंड रेल में तो पाउडर एरिया काफी अच्छा यहाँ पे आपको मिल जाएगा। इसके साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे तो पहुंचेंगे बेडरूम में, जो ग्राउंड फ्लोर की सबसे नंबर 1 बेडरूम रहेगी। बेडरूम की साइज रहेगी करीबन आपका 14.5 बाय 11.5 फीट की। बेड के पैनल्स भी काफी अच्छे हमने यहाँ पे प्लेस किए हैं और वार्डरोब एरिया भी हमने दिया काफी अच्छे से दिया हुआ है। किंग साइज बेड आप लगवा पाएंगे यहाँ पे और टीवी यूनिट भी काफी अच्छे से यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं। सिंपल यूनिट हमने यहाँ पे रखा है और फोटो फ्रेमिंग भी आप यहाँ पे करवा सकते हैं। ये हमारा फॉल सीलिंग डिजाइन आप देख सकते हैं, काफी अच्छा यहाँ पे हमने फॉल सीलिंग डिजाइन बेडरूम के हिसाब से प्लेस किया हुआ है। तो बेडरूम काफी अच्छा यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा आपको। डेकोरिंग भी काफी अच्छा यहाँ पे हमने किया है, सेल्फ वगैरह भी हमने बनाए हैं। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आप पसंद कर रहे होंगे। बेडरूम्स के साथ ही आपको मिलेगा एक ड्रेसिंग यूनिट, जहां पे आप अपना ड्रेसिंग यूनिट प्लेस करा पाएंगे। और आगे बढ़ेंगे तो ये हमारा एक अटैच्ड बाथ इसके साथ मिल जाती है। अटैच्ड बाथ की साइज रहेगी आपको 7 फीट 3 इंच बाय 4 फीट 6 inch. तो यहाँ पे आप अपना शावर एरिया, कमोड और वॉश बेसिन, वैनिटी यूनिट काफी अच्छे से प्लेस करा पाएंगे। सीढ़ियों से हम लोग ऊपर चलेंगे तो ये डुप्लेक्स हाउस होने के कारण यहाँ पे हम लोग आगे में ग्राउंड फर्स्ट फ्लोर में 2 बेडरूम दिए। जो बैक की बेडरूम रहेगी वो सिमिलर टू ग्राउंड फ्लोर के जैसा है वैसा ही रहेगा, तो उसे मैं स्किप करूंगा। और जो फ्रंट की बेडरूम रहेगी वो मैं दिखाऊंगा आपको। और यहाँ पे आपका एक वॉश यूनिट भी मिल जाती है। ये दो दरवाजे आप देख रहे हैं, जो सामने वाला ये जो दरवाजा आप देख रहे हैं ये हमारा पीछे वाला बेडरूम के लिए रहेगी। और आगे तो जो दरवाजा आप लेफ्ट साइड में देख रहे हैं वो मैं दिखाऊंगा आपको अंदर चल के। ये हमारा रहेगा एक वॉश यूनिट, जिसमें कि आप अपना वॉशिंग मशीन लगा सकते हैं, कपड़ा वगैरह यहाँ पे कैबिनेट दिए हैं, आप प्लेस कर पाएंगे। तो चलेंगे हम लोग सबसे पहले वाले रूम पे। पहले वाले रूम जो है फ्रंट में रहेगी, इसके साथ बालकनी अटैच मिलता है आपको और एक अटैच बाथ भी मिल जाती है। तो फ्रंट बेडरूम जो है उसका साइज आपका रहेगा 13.5 बाय 12.5 फीट की। तो काफी अच्छा किंग साइज बेड आप यहाँ पे आपका प्लेस हो जाएगा। और यहाँ पे हमने कुछ अच्छे से डिजाइन यहाँ पे किए हैं बेड के पैनल्स को। और फॉल सीलिंग डिजाइन भी हमने काफी अच्छे यहाँ पे सिंपल रखे हैं, काफी लग्जरियस यहाँ पे बनाने की कोशिश नहीं की है हमने।
और यहाँ पे आपका बुक शेल्फ वगैरह आप लगवा सकते हैं। स्टडी यूनिट भी हमारा यहाँ पे प्लेस हो जाएगा और हमारा एक यहाँ पे टीवी यूनिट भी अच्छे से प्लेस हो जाएगी। इसी बेडरूम के साथ आपको मिलेगा और एक अटैच्ड बाथरूम। जैसे मैंने पहले ही कहा था, हर बेडरूम में आपको अटैच्ड बाथ मिल रहा है। तो इस बेडरूम की जो अटैच्ड बाथ की साइज रहेगी वो 7 फीट 9 इंच में 5 फीट 3 इंच की रहेगी। तो इसमें ग्लास स्टार्टिंग के साथ आप डिवाइड कर सकते हैं एक शावर एरिया को और वैनिटी यूनिट को और कमोड को। तो काफी अच्छा यहाँ पे स्पेशियस आपका ये घर देखने को मिल जाएगा 25 × 55 फीट के प्लॉट साइज में। 40 लाख में ये घर आपका कंप्लीट हो जाएगा। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आप पसंद किए होंगे और इसे लाइक जरूर करेंगे। अपना कमेंट बॉक्स में राय जरूर दें। धन्यवाद। सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे दोस्तों। Bye bye.